मैं बात बोलना चाहता हूं कि बाज लोग इस बात को इस हद तक लेके चले जाते हैं कि उनकी पहली मैरिज डिस्टर्ब हो जाती है।
हाँ,
उनकी पहली मैरिज में कंटिन्यूसली एक साया मंडरा रहा है कि मेरे शौहर पता नहीं कब dusri shadi कर लेंगे।
खौफ का। हाँ।
अब जिस दिन करेंगे उससे पहले थोड़ा जहन बनाना एक बात है, लेकिन इस हद तक बात लेके चले जाए।
हाँ, टॉर्चर नहीं करते रहना चाहिए उसको।
अब यहाँ कैसा है मामला देखिए, बहुत सारी औरतों के जहन में ये होता है कि मेरे शौहर अगर dusri shadi करेंगे तो मुझे छोड़ देंगे, तो वो सोचती हैं कि वो मुझे छोड़े उससे अच्छा मैं ही छोड़ दूं।
हम्म हम्म, हाँ,
हाँ, अब यहाँ पे क्या है, सर के ऊपर एक तलवार लटक रही है कंटिन्यूस कि पता नहीं कब ये dusri shadi कर लेंगे और मेरी जिंदगी पूरी बर्बाद हो जाएगी।
हम्म हम्म,
तो उससे बेहतर तो ये है कि जब वो एक्चुअली शादी करेगा तब जाकर वो अश्योर कर दे कि मैंने किया है, लेकिन मैं तुम्हारे साथ हमेशा लॉयल रहूंगा, मैं सिंसियर रहूंगा, तुम हमेशा मेरी नंबर वन रहने वाली। मतलब वो जिस तरह से अश्योरेंस करना चाहिए ताकि उसको कॉन्फिडेंस आ जाए कि ये शादी भले ही किए हैं, हाँ
हाँ। dusri shadi की कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी कि आप पहली वाली को ये एतमाद में ले करके रखें
एतमाद में लेना बहुत जरूरी है।
भाई एतमाद में नहीं लेंगे, नहीं, फिर दो शादी कहाँ हुई, फिर
कि उसकी हैसियत नहीं कम होने वाली। हाँ,
फिर तो फिर एक हो गई,
फिर फिर एक पे आ गए शादी करने वाले हैं।
फिर से एक पर आ गए। हाँ नहीं, आप ये बात बहुत अहम बोल रहे हैं आप कि ये समाजी तौर पे एक चीज़ ये भी देखने में आती है ना कि जो हमारे यहाँ जो एक नज़रिया है कि पहली में कोई ऐब होगा, उसका कोई ऐब ऐसा चाहिए ताकि मैं दूसरी कर सकूँ, मुझे बहाना बन सके। उसमें ये भी होता है ना कि बाज़ मरतबा शौहर बार बार औरत का कोई एक एक खामी ढूंढ रहा है और उस खामी ढूंढने का मकसद सिर्फ ये है कि उसको कन्विंस करना है कि तुम्हारे अंदर ये खामी इसलिए मैं दूसरी करने जा रहा हूँ। मैंने ये देखा है तजुर्बात में बहुत सारी बातें कि आदमी को दूसरी करना है, असलन उसकी ज़रूरत है, लेकिन वो क्योंकि समाज को कन्विंस करने सोच रहा है, वो सोच रहा है कि मुझे मुआशरे में जवाब देना है, ख़ानदान वालों को जवाब देना है कि तुमने दूसरी क्यों कर ली, तो वो मुसलसल एक एक ऐब लड़की के अंदर निकाल रहा है। उसके किचन में जा जा कर के बारीकी से ऐब निकाल रहा है कि उसको किचन संभालने का तरीका नहीं आता, उसको बिस्तर रखने का तरीका नहीं आता। ऐसे भी मसाला है मेरे पास कि वो सामान कबर्ड में कैसा रखना चाहिए उसको नहीं आता है। एक एक ऐब क्यों ढूंढ रहे हैं? सिर्फ इसलिए कि इन उयूब को बुनियाद बना करके वो दूसरी कर सके। तो दूसरी होगी कि नहीं होगी पता नहीं, पहली तो उसकी जिंदगी तबाह हो जाती है।
और फिर नहीं नहीं फिर ऐसा भी होता है कि जितने ऐसे लोग हैं वो फिर पहली को बिल्कुल अलग थलग कर देते हैं, मुअल्लका की तरह छोड़ देते हैं, उसके एहसासात और उसके तकाजे को नहीं देखते हैं।
हम्म, हम्म,
और यही वजह है कि लोग जिनकी बेटी होती है या जो पहली बीवी है वो dusri shadi से डरते हैं।
हाँ ऐसा होता है। हम्म, हम्म, जी जी,
अगर ये खौफ जहनों से निकल जाए औलिया के, और अगर ये खौफ बीवियों के जहन से निकल जाए कि शौहर आ, मुझे छोड़ देगा या मेरे साथ कोताही करेगा, तो शायद ये जो मामला है वो ना पेश आए।
हम्म, ना पेश आए।
पॉजिटिव तरीके से करें,
जी जी। तो हमारे नाजरीन में से जो हमारे भाई हमारा ये एपिसोड देख रहे हो, जो dusri shadi का इरादा रखते हो, उनके लिए दो तजुर्बाकार लोगों की तरफ से एक नसीहत ये है कि आप पहली बीवी को अपने एतमाद में लें, उसके साथ उसको कन्विंस भी कर रहे हैं तो वो कन्विंस बहुत पॉजिटिव तरीके से हो। पहली बीवी अगर बेहतर तरीके से आप कन्विंस उसको करते हैं तो इस बात का इम्कान बढ़ जाता है कि आपकी dusri shadi भी इंशाअल्लाह ताला कामयाब होगी।
लेकिन कन्विंस करना इस हद तक ना ले जाएं कि वो बात रोज जिंदगी का हिस्सा बनी हुई है।
हाँ,
वो कन्विंस करना है तो इम्पर्सनल तौर पर मैं समझता हूँ कि दीन में, इस्लाम में इसकी इजाजत है, इसकी ये ये हिकमतें हैं।
इम्पर्सनल और हाँ, टॉर्चर ना करे उसको, कन्विंसिंग जो है वो टॉर्चर ना बन जाए उसके लिए।
और एक तरीका ये भी है कि प्रोग्राम साथ में बैठ के देख लीजिए,
टाइम कितना बढ़ गया? खौफ और खुफिया।
हाँ, एक तरीका ये भी कि आप ये प्रोग्राम साथ में बैठ करके देखें।
हाँ,
इसके अलावा जी जी।
कि देखिए हम लोग जान रहे हैं ये है क्या। अब उस हद तक कन्विंस होने की इंशाल्लाह उम्मीद है।